नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HPSSC का प्रीवियस पेपर। जो HPSSC का प्रीवियस पेपर है इसका हम HP GK का सेक्शन जो है वो डिस्कस करेंगे ताकि आपको जो है आपके आने वाले एग्जाम्स में जो है वो हेल्प मिल सके। तो क्वेश्चन नंबर 123 का हम से हम स्टार्ट करेंगे। देखिए, आपका आने वाला चाहे जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का एग्जाम है, चाहे कांस्टेबल का एग्जाम है, या फिर नायब तहसीलदार का एग्जाम है, डेफिनेटली क्वेश्चन ऐसे ही पूछ जाएंगे, बस थोड़ा सा आगे पीछे घुमाकर पूछ ले जाएंगे, तो आपको डेफिनेटली जो है वो हेल्प यहाँ से मिलने वाली है। जैसे कि आठ सौ सत्रह में, आठ सौ सत्रह में जो है वो काफ़ी हेल्प बच्चों को यहाँ से मिली थी। अभी बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 123 की। यहाँ पर पूछा गया है Indrasan mountain peak is located in which district of Himachal Pradesh. जो इंद्रसान पर्वत शिखर है ये हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? देखो, इंद्रसान माउंटेन पीक की बात करें तो ये कहाँ पर स्थित है? ये कुल्लू में स्थित है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। इंद्रसान चोटी कहाँ पर हुई? ये पर्वत शिखर जो है ये कुल्लू में हो गया। अभी बात करते हैं इंपॉर्टेंट जो पर्वत शिखर है उनके बारे में। कुल्लू की ही स्पेसिफिक रूप से बात करते हैं। कुल्लू में देखिए, एक तो सोलंग पीक हो गई। सोलंग पीक कहाँ पर है? कुल्लू में स्थित है। दियो टिब्बा कहाँ पर है? कुल्लू में स्थित है। कुल्लू में श्रीखंड भी है, श्रीखंड पीक कुल्लू में स्थित है। सिद्धिधार जो है वो कुल्लू में स्थित है। परागला जो है वो कुल्लू में स्थित है। उमाशिला जो है वो कुल्लू में स्थित है। एक अभी हमने डिस्कस किया इंद्रसान, इंद्रसान पीक जो है ये कहाँ पर स्थित है? ये भी कुल्लू में स्थित है। तो ये सब इंपॉर्टेंट पीक्स आपको याद रखनी है। अगर कुल्लू के इंपॉर्टेंट दर्रे हम डिस्कस करें यहाँ पर, तो कुल्लू में स्थित है animal pass. Animal pass most important है, कुल्लू में स्थित है। तैंती दर्रा कहाँ पर स्थित है? कुल्लू में स्थित है। चंद्रखेरनी दर्रा कहाँ पर स्थित है? कुल्लू में स्थित है। रांगची दर्रा कहाँ पर स्थित है? कुल्लू में स्थित है। रसोल दर्रा कहाँ पर स्थित है? ये भी कुल्लू में स्थित है। तो ये कुल्लू के इंपॉर्टेंट दर्रे। मुझे पता है देखिए आपको ये सब चीज़ें आती हैं, परंतु रिवाइज करनी है ताकि आपको लंबे टाइम तक याद रह सके। 124 क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछा गया है Laluni Jot is located in which district of Himachal Pradesh. जो लालूनी जोत है ये हिमाचल प्रदेश के किस दर, किस जिले में स्थित है? 124 का ऑप्शन डी सही आंसर है। ये है लाहौल स्पीति में स्थित। लाहौल स्पीति की कुछ ऐसी जोतें और भी आपको पता होनी चाहिए। एक तो तेम्पोला हो गया, तेम्पोला जोत कहाँ पर है? तेम्पोला जो है वो लाहौल स्पीति में स्थित है। दूसरे नंबर पर हो गया सिपकिला कहाँ पर स्थित है? लाहौल स्पीति में स्थित है। कुंजुम दर्रा कहाँ पर स्थित है? लाहौल स्पीति में स्थित है। ये तो तीन चार दर्रे आपने याद रखने हैं जो कि स्पेसिफिक रूप से लाहौल स्पीति में स्थित है। कुछ ऐसे दर्रे जो कि लाहौल को भरमौर से जोड़ते हैं। लाहौल को जो भरमौर से जोड़ते हैं उनमें कालीचो दर्रा आता है, ये लाहौल को भरमौर से जोड़ता है। एक और दर्रा है छाबिया दर्रा। छाबिया दर्रा जो है ये पांगीधार को, लाहौल को, भरमौर को, इन तीनों को जो है वो आपस में जोड़ता है। कुगती दर्रा ये भी लाहौल को भरमौर से जोड़ता है। तो ये आप लाहौल को भरमौर से जोड़ने वाले याद रखिए। तेंतु दर्रा, तेंतु जोत जो है वो कुल्लू को स्पीति से जोड़ती है। सारा उमगा जोत जो है ये भी कुल्लू को स्पीति से जोड़ती है। तो ये जोतों के बारे में याद रखिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जोतें मैंने आपको बता दी। अगला क्वेश्चन देखिए 125 question, Kalika Kund water spring is located in which district of Himachal Pradesh. ये जो कालिका कुंड पानी का स्रोत है ये कहाँ पर स्थित है, कौन से जिले में स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है? ये चंबा में स्थित है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। ये चंबा में स्थित है कालिका कुंड पानी का स्रोत।
अगर हम और भी ऐसे कुंड या फिर आप कह लीजिए चश्मे, झरने ऐसी बात करें तो हमने पिछले कल भी इनको रिवाइज़ किया था, पिछले कल नहीं उससे पिछले कल, तो एक बार फिर से रिवाइज़ करते हैं। तत्ता पानी कहाँ पर है? मंडी में स्थित है। कालिका कहाँ पर है? कालिका जो है वो चंबा में स्थित है। लुनानी कहाँ पर है? लुनानी जो है वो कांगड़ा में स्थित है। एक डिस्ट्रिक्ट कुल्लू के मनाली में भी स्थित है। राहला, राहला कहाँ पर है? डिस्ट्रिक्ट कुल्लू के मनाली में स्थित है। खीरगंगा कहाँ पर है? कुल्लू में स्थित है। वशिष्ठ कहाँ पर है? कुल्लू में स्थित है। मणिकर्ण कहाँ पर है? कुल्लू में स्थित है। भागसुनाथ कहाँ पर है? कांगड़ा में स्थित है। कांगड़ा के मैक्लोडगंज में जो है ये स्थित है। तो ये आपने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ऐसे झरने या फिर आप कह लीजिए पानी के स्रोत जो हैं वो याद रखने हैं, इनके बारे में भी एग्जाम में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, in which year Guru Gobind Singh visited Mandi. तो गुरु गोविंद सिंह जी के द्वारा जो था वो मंडी कब विजिट की गई थी? अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो इस क्वेश्चन को फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग स्क्रैप कर दिया गया है, क्योंकि देखिए कि डेट जो है वो डिफाइंड नहीं है अच्छे से की हुई किसी भी किताब में। परंतु अगर बात करें गुरु गोविंद सिंह जी की, गुरु गोविंद सिंह जी जब मंडी आए थे तो उस टाइम मंडी के राजा कौन थे, ये क्वेश्चन हमने जरूर डिस्कस किया। तो उस टाइम मंडी के राजा थे राजा सिद्धसेन। ये मंडी के राजा उस टाइम हुआ करते थे जब गुरु गोविंद सिंह जी, गुरु गोविंद सिंह जी जो था वो मंडी आए थे। अगर बात करें गुरु गोविंद सिंह जी की, ये जो राजा सिद्धसेन थे इनके बारे में कुछ चीज़ें मैं आपको रिवाइज करवा देता हूँ। पहले तो क्वेश्चन आपको ये पता चला कि गुरु गोविंद सिंह इनके कार्यकाल के दौरान आए थे। दूसरा, इनके पूर्व सरखपुर का किला भी बनवाया गया था, 1695 में ये सरखपुर का किला बनवाया गया था। एक बार एलाइड एच एस के एग्जाम में पूछा गया था कि पंचवक्रता मंदिर कहाँ पर स्थित है। पंचवक्रता मंदिर जो है वो मंडी में स्थित है। ये किसके द्वारा बनवाया गया था? ये राजा सिद्धसेन के द्वारा बनवाया गया था। तो ये भी आपने ध्यान रखना है। अब बात कर ले मंडी की, तो मंडी की स्थापना किसने की थी? अगर मंडी की स्थापना की बात करें, मंडी शहर की स्थापना की बात करते हैं, मंडी शहर की स्थापना जो था वो राजा अजबर सेन के द्वारा की गई थी। राजा अजबर सेन ने जो था वो भूतनाथ मंदिर भी बनवाया था मंडी में। अगर बात करें मंडी रियासत की स्थापना किसने की थी, तो मंडी रियासत की स्थापना जो था वो राजा बाहूसेन के द्वारा की गई थी। बाहूसेन का नाम आपको याद रखना है। अगर आपको एग्जैक्टली ध्यान हो तो मंडी में हमने एक पुल भी पढ़ा था जिसका नाम था सस्पेंशन ब्रिज। सस्पेंशन ब्रिज जो था वो मंडी में किसने बनवाया था? सस्पेंशन ब्रिज जो था वो मंडी में बनवाया गया था राजा विजय सेन के द्वारा। राजा विजय सेन के कार्यकाल के दौरान ये बनवाया गया था, ये भी आपने ध्यान रखना है। 1877, 1878 के आसपास जो था ये पुल जो था वो मंडी में बनवाया गया था, ब्यास नदी के ऊपर ये बनवाया गया था। तो ये आपने ध्यान रखना है मंडी के बारे में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो अभी तक एग्जाम्स में पूछे गए हैं अलग अलग एग्जाम में। देखिए जरूरी नहीं कि जूनियर ऑफिस असिस्टेंट में ही पूछे जाए, क्योंकि क्वेश्चंस को हम जब लिंक करते हैं तो एच एस के क्वेश्चन भी लिंक होते हैं, नायब तहसीलदार के भी लिंक होते हैं, लाइट के भी लिंक होते हैं। तो हर एक एग्जाम के साथ जो है क्वेश्चंस को लिंक किया जाता है। तो ये ध्यान रखिएगा कि डेफिनेटली आपको हर एक एग्जाम में यहाँ से हेल्प मिलने वाली है। 127 क्वेश्चन देखिए, which movement took place in Bilaspur. ये क्वेश्चन देखो एलाइड में पूछा गया था, which movement took place in Bilaspur. तो ये जुग्गा आंदोलन था जो बिलासपुर में हुआ था। मैंने कल परसों ही दो तीन दिन पहले इसके बारे में आपको डिटेल में बनाया बताया था। ऑप्शन ए सही आंसर है। वहाँ पर पूछा गया था कि जुग्गा आंदोलन कब हुआ था। तो जुग्गा आंदोलन की बात की जाए तो ये 1883, 1884 के आसपास जो था वो हुआ था। अब जुग्गा आंदोलन क्यों हुआ था?
क्या रीज़न हो सकता है आप गैस कर सकते हैं। हुआ ऐसा था कि राजा का जो शासन था वो बड़ा अत्याचारी हो गया था, तानाशाही हो गया था, लोगों के ऊपर प्रताड़न जो था वो किया जा रहा था। तो लोगों ने क्या किया, लोगों ने इसका विरोध करना स्टार्ट कर दिया। राजा ने क्या किया, राजा ने अपने तहसीलदार को भेजा कि भाई जाओ और इन लोगों को जो है बंदी बना लो जो ये विद्रोह कर रहे हैं। और लोगों ने क्या किया, जैसे ही उन्हें बंदी बंदी बनाने के लिए आते थे, लोग अपने अपने घरों में थे, अपने अपने झोंपड़ियों में थे, जैसे ही कोई भी उनके नज़दीक उनको अरेस्ट करने के लिए आता तो ये अपने झोंपड़ी को जो था वो अपने आग लगा लेते थे और वहीं पर जो था वो आत्मदाह कर देते थे। तो ये हुआ था जुग्गा आंदोलन में, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है जुग्गा आंदोलन के बारे में। इस तरह से हुआ था ये डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में हुआ था, मोस्ट इंपॉर्टेंट है बिलासपुर की हिस्ट्री में ये आंदोलन। धामी रियासत की बात करें तो धामी रियासत में प्रजामंडल जो हुआ था, धामी रियासत प्रजामंडल, वो कब उसकी स्थापना की गई थी? धामी रियासती प्रजामंडल जो था वो 1939 में अरेंज किया गया था। और धामी प्रजामंडल की बात करें इसको कौन लीड कर रहा था, तो श्री सीताराम जो था उसको लीड कर रहे थे। धामी गोलीकांड भी 1939 में ही हुआ था। अगर बात करें पझौता आंदोलन की, पझौता आंदोलन कहाँ पर हुआ था? सिरमौर में हुआ था मुख्य रूप से, 1942 में हुआ था, ये भी आपको ध्यान रखना है, 1942 में हुआ था। तो ये आप इन तीनों ऑप्शनों के बारे में ध्यान रखिए और एक क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट करके बताइए कि धामी रियासत की स्थापना किसने की थी और धामी रियासत की जो राजधानी थी वो कहाँ पर थी। ये क्वेश्चन मुझे कमेंट करके बता दीजिए। आगे पूछा गया है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पूछा गया है the old name of Nalagarh was, तो नालागढ़ का प्राचीन नाम पूछा गया है। देखो नालागढ़ का प्राचीन नाम हिंडूर था, ये आपको पता है। तो हंडूर इसका option D none of these जो है वो सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि हंडूर जो है वो ऑप्शन में नहीं दिया गया है। बनेड़ दिया गया है ऑप्शन में, बनेड़ किसका प्राचीन नाम था? सुंदरनगर का प्राचीन नाम बनेड़ था। सुकेत की बात करें तो सुकेत जो था वो मंडी, मंडी जो था वो सुकेत की एक शाखा है, ये आपको पता होना चाहिए। महासू की बात करें तो शिमला, शिमला टूटकर जो था, महासू टूटकर जो था वो शिमला बना, किन्नौर बना, ये आपको पता होना चाहिए। अभी बात की जा रही है नालागढ़ की। नालागढ़ का हंडूर प्राचीन नाम था। नालागढ़ की स्थापना राजा अजय चंद्र ने जो था वो की थी। कहलूर से अलग होकर जो था वो इसकी स्थापना की गई थी। हंडूर रियासत जो था वो कहलूर की एक शाखा हुआ करती थी, ये आपने ध्यान रखना है। 1398 में जब तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया था तो उस टाइम हंडूर का राजा कौन था? उस टाइम हंडूर का जो राजा था वो था राजा आलमचंद। राजा आलमचंद का नाम आपको याद रखना है। यहाँ पर बात की गई है नालागढ़ की, तो नालागढ़ शहर की स्थापना किसने की? नालागढ़ शहर की स्थापना राजा विक्रमचंद के द्वारा जो था वो की गई थी। और हंडूर की राजधानी भी जो था वो नालागढ़ को बनाया गया था राजा विक्रमचंद के द्वारा, ठीक है, ये भी ध्यान रखना है। अजमेरगढ़ किला भी है यहाँ पर एक, ये राजा अजमेर चंद के द्वारा बनवाया गया था। हंडूर के राजा थे एक अजमेर चंद, इनके द्वारा यह किला बनवाया गया था। ये सब क्वेश्चन आप याद रखिए हंडूर के बारे में, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। आगे क्वेश्चन देखिए, आगे क्वेश्चन हम पूछते हैं, in which year the कालका Shimla railway was included in the UNESCO world heritage list. तो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में जो है वो कालका शिमला रेलवे लाइन को कब इंक्लूड किया गया था? अगर कालका शिमला रेलवे लाइन की बात की जाएगी तो 2008 में जो था वो इसको यहाँ पर इंक्लूड किया गया था। अब 2008 में जो था वो कालका शिमला रेलवे लाइन को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल कर लिया गया। अगर बात की जाए कालका शिमला रेलवे लाइन की, तो ये रेलवे लाइन जो है अप्रॉक्सीमेटली 96 किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन है। इसको जो था वो इनाग्रेट किया गया था लॉर्ड कर्जन के द्वारा। उस टाइम के लॉर्ड कर्जन होते थे जब 1903 में इसको इनाग्रेट किया गया था। इसमें जो है कहा जाता है कि 103 टोटल नंबर ऑफ टनलें हैं, 103 जगह का नाम भी है डिस्ट्रिक्ट शिमला में, और एक टनल जो है वो टूट गई है तो 102 टनल जो है वो यहाँ पर रह चुकी हैं। 869 यहाँ पर ब्रिजेज हैं, इनके पुल हैं, 869 पुल हैं यहाँ पर। और कहा जाता है कि एम एच एस हरिंगटन है, एच एस हरिंगटन जो था इसके चीफ इंजीनियर थे, ये भी याद रखिए। और बाबा भालकू राम थे, बाबा भालकू राम जो था वो चैल से संबंध रखते थे। बाबा भालकू राम ने जो था वो अंग्रेजों को रास्ता दिखाया था कि आप यहाँ यहाँ से जो है वो रास्ता निकालिए रेलवे लाइन के लिए। तो ये सब आपने याद रखना है कालका शिमला रेलवे लाइन के बारे में। 85 क्वेश्चन देखिए, Lakshna Devi temple is located in which district of Himachal Pradesh. ये तो आप इजीली टिक कर लेंगे कि चंबा में स्थित है लक्षणा देवी मंदिर। हम कई बार पढ़ चुके हैं इस मंदिर को। डिस्ट्रिक्ट चंबा में यह मंदिर कहाँ पर स्थित हुआ? डिस्ट्रिक्ट चंबा के भरमौर में ये मंदिर स्थित है। भरमौर में ये मंदिर स्थित है, ये भी ध्यान रखना है आपको। कौन से आर्किटेक्ट स्टाइल में बना हुआ है? पेंट रूफ आर्किटेक्ट स्टाइल में जो है वो बना हुआ है। किस राजा के कार्यकाल के दौरान बना था? तो राजा मेरू वर्मन जो होते थे, राजा मेरू वर्मन के कार्यकाल के दौरान ये बना था। जब हमने बलोखरा किताब पढ़ी थी उसमें हमने पार्ट थ्री में पढ़ा था चंबा डिस्ट्रिक्ट, पार्ट थ्री या पार्ट फोर में चंबा डिस्ट्रिक्ट पढ़ा था, तो वहाँ पर हमने डिस्ट्रिक्ट चंबा के सारे क्वेश्चन जाने हैं। तो वो बलोखरा किताब के पार्ट्स आपने नहीं देखे तो उनको देख लीजिए, चंबा के बारे में आपको और भी जानकारी मिल जाएगी। बात मंदिरों की हो रही है तो डिस्ट्रिक्ट चंबा में एक तो लक्षणा देवी मंदिर स्थित है, मणिमहेश मंदिर स्थित है, यहाँ पर नरसिंह मंदिर भी स्थित है, यहाँ पर लक्ष्मी नारायण मंदिर भी स्थित है, यहाँ पर शक्ति देवी मंदिर भी स्थित है। शक्ति देवी मंदिर को छतराड़ी मंदिर भी कहा जाता है, ये ध्यान रखिए। आगे पूछते हैं डेमन, जिसको राक्षसा भी कहते हैं, ये डांस परफॉर्म किया जाता है किन लोगों के द्वारा? तो किस जिले के लोगों के द्वारा जो है वो दानव राक्षस नृत्य जो है वो परफॉर्म किया जाता है। ये भी आप इजीली टिक कर लेंगे क्योंकि हमने बहुत बार पढ़ा है, किन्नौर के लोगों के द्वारा परफॉर्म किया जाता है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। अब किन्नौर के लोगों के द्वारा जो है ये डांस जो है वो परफॉर्म किया जाता है। अगर किन्नौर के डांसेस की बात करें, किन्नौर में जो है वो बहुत सारे इंपॉर्टेंट डांसेज जो हैं वो आते हैं। एक तो राक्षस नृत्य हो गया, एक बाख्यांग नृत्य हो गया, बयांगचू हो गया, कियांग हो गया, जाप्रो हो गया, ये सब नृत्य हैं किन्नौर के। ये ये किन्नौर के नृत्य हैं। अगर हम बात करें ऑप्शन में लाहौल स्पीति भी दिया गया है। लाहौल स्पीति के सांद और साबू जो है वो मुख्य रूप से एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं। डिस्ट्रिक्ट कुल्लू का क्या पूछा गया है? डिस्ट्रिक्ट कुल्लू का कथड़ी जो है वो कई बार एग्जाम में पूछा गया। तो डिस्ट्रिक्ट कुल्लू का कथड़ी नृत्य भी आपको याद रखना है। अच्छा, किन्नौर डिस्ट्रिक्ट को भी जो है हम डिस्कस कर चुके हैं ब्लॉक किताब से। पार्ट एट में जो था वो किन्नौर डिस्ट्रिक्ट कंप्लीटली डिस्कस हो चुका है। पार्ट एट में कंप्लीटली एक ही वीडियो में ये डिस्कस हो गया था, तो उसको देख लीजिएगा अगर आपने नहीं देखा है अभी तक। अगला क्वेश्चन है 87 question, Basoa festival is celebrated in which district of Himachal Pradesh.
देखो बिसोवा जो फेस्टिवल है ये मुख्य रूप से कांगड़ा में मनाया जाता है। ऑप्शन डी कांगड़ा जो है वो सही आंसर हो जाएगा। कांगड़ा में ये मुख्य रूप से मनाया जाता है बसोवा फेस्टिवल। कांगड़ा में देखिए एक तो ज्वालामुखी मेला लगता है, डल मेला भी डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में लगता है। एक ये बिसोवा आपने पढ़ लिया, बसोवा फेस्टिवल मुख्य रूप से जो है वो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में मनाया जाता है। अगर हिमाचल के फेयर और फेस्टिवल की बात की जाए तो देखो गसोता मेला कहाँ पर लगता है? हमीरपुर में लगता है। बाबा बालकनाथ मेला कहाँ पर लगता है? ये भी हमीरपुर में लगता है। सिप्पी मेला कहाँ पर लगता है? सिप्पी मेला जो है मसोबरा में लगता है, मसोबरा डिस्ट्रिक्ट शिमला में लगता है। पत्थर का खेल मेला हलोग डिस्ट्रिक्ट शिमला में लगता है। सारी मेला है, सारी मेला जो है वो अर्की में लगता है। सूही मेला डिस्ट्रिक्ट चंबा में लगता है। मिंजर मेला भी डिस्ट्रिक्ट चंबा में लगता है। बिलासपुर की नलवाड़ी है, नलवाड़ी फेमस है बिलासपुर की, मैंने पिछले कल आपसे पूछा भी था। तो 1889 में जो था वो इसको स्टार्ट किया गया था डब्ल्यू गोल्डस्टीन के द्वारा। 1889 आप ध्यान रखिएगा। तो ये इंपॉर्टेंट फेयर फेस्टिवल हो गए जिनके बारे में आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछते हैं Himachal Pradesh public service commission was established in which year. तो Himachal Pradesh public service commission की स्थापना कब की गई थी? Himachal Pradesh public service commission जो है एक इंपॉर्टेंट बॉडी है हिमाचल प्रदेश की, तो इसकी स्थापना की गई थी 1971 में। 1971 में हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की स्थापना की गई। अगर बात करें कि जब Himachal Pradesh public service commission की स्थापना की गई थी तो उस टाइम इसके चेयरमैन कौन थे, यानी कि इसके पहले चेयरमैन तो जनरल के एस कटोच का नाम याद रखना है, ये इसके पहले चेयरमैन थे, ये आपको पता चल गया। 1970 यहाँ पर दिया गया है। हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी की स्थापना जो था वो 1970 में की गई थी, ये ध्यान रखिए। और अगर बात करें कि 1971 में और क्या इंपॉर्टेंट हुआ था, तो 1971 में जो था वो हिमाचल प्रदेश को भारत, भारत का अठारहवें नंबर का राज्य जो था वो बनाया गया था। इससे पहले ये 1956 से लेकर 1971 तक जो था वो केंद्र शासित प्रदेश जो था वो रह चुका है। और हिमाचल प्रदेश का गठन कब किया गया था, तो हिमाचल प्रदेश का गठन जो था वो 15 अप्रैल 1948 को किया गया था। और इसको पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला था, तो 25 जनवरी 1971 को जो था वो पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था। और ये उस टाइम भारत का अठारहवें नंबर का राज्य बना था। और उस टाइम भारत की प्रधानमंत्री होती थी श्रीमती इंदिरा गांधी, उनका नाम भी आपने याद रखना है। ये सब क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट पता चल गए यहाँ से Himachal Pradesh public service commission के बारे में, और भी 1971 के बारे में, 1970 के बारे में। अब ये क्वेश्चन जो आपने कमेंट करके बताना है वो आप ये बताइए कि एच आर टी सी की स्थापना कब की गई थी। एच आर टी सी की स्थापना कब की गई थी, हम बहुत बार पढ़ चुके हैं इस क्वेश्चन को। इसकी स्थापना कब की गई थी आप जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। और अगर आपको पता हो तो बता दीजिए कि हिमाचल प्रदेश के प्रेजेंट टाइम में परिवहन मंत्री कौन है, यानी कि ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर कौन है हिमाचल प्रदेश के प्रेजेंट टाइम में, तो ये भी कमेंट करके आप बता दीजिए। और एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आपने अभी तक भी टेलीग्राम पर हमें ज्वाइन नहीं किया है तो इस तरह से सर्च कीजिएगा at the rate all exam thirty one, आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। टेलीग्राम के अलावा हमने जो नया चैनल चलाया है जिस पर हम हिमाचल की स्मॉल स्टोरीज डिस्कस करते रहते हैं, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू चैनल करके दिया गया है, तो उस पर भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो इन सभी पर आप ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको हिमाचल के बारे में इंपॉर्टेंट सारी जानकारी, चाहे वो किसी एग्जाम से रिलेटेड हो, चाहे हिमाचल की नॉलेज हो, वो सब मिलता रहे। तो आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है। That's all for today. Thank you. Thank you very much for watching and listening it very patiently.